डीपियस सीनिय सेकेंडरी स्कूल अजमेर अब सर्व समाज इसकी और अपने कदम बढ़ाते नजर आ रहे हैं बुद्वार को मुस्लिम घोसियान बिरादरी की और से मृत्यू उपरांत किये जाने वाले भोज पर ततकाल प्रभाव से रोक लगाने का निर्णे लिया गया घोसी समाज की पंचायत में पंचो निर्णे पड़ता है लिहाजा मुख्य मंत्री अशोग गहलोत के द्वारा लिये गए निर्णे की पालना करते हुए अब घोसियान समाज में भी इस समाजिक कुरीती को खत्म करने का सर्व सम्मत्ती से निर्णे लिया गया है समाज के हाजी रमजानी महम्मद गोसी, रुस्तम अली, शोय बक्तर सहित समाज के अन्य लोगों ने इसमें अपनी रजामंदी जाहिर करते हुए अन्य समाजों से भी सामजिक कुरीतीयों को खत्म करने के लिए आगे आने का आभन किया है इसके अंदर फिजूल कर्ची होती थी और इसी पेशे से हम लोगों की जो घरीब लोग है उनकी मदद करेंगे तो हर समाज के अंदर हर लेक्ती इस चीच का पेल करें और इस चीच को मानें तो इसके पेथा बचेगा और सब कुछ बिस्क्रेशन होगा मुसलिम गोशियान बिरादरी के तरफ से आज एक मिटिंग रखी गई उस मिटिंग में सरसमत्य से आज इणे लिये गए जो मुसलिम गोशियान बिरादरी में दसवा, बीसवा, चालीसवा जो लोग करते थे और जो फिजूल खर्जी करते थे राज सरकार की अच्छी पेल कर देखते हुए हमने सभी समाज के लोगों ने मिलकर एक मीटिंग रखी उस मीटिंग में इन नियुद ले गिया है कि आज के बाद दसवा, बीसवा, चालीसवा पर पाबंदी लगा दी गई है और एक ये पाबंदी जो है एक सराने समाज ने एक निन्ने लिया है उस निन्ने को मानते हुए निन्ने को करते हुए हम सब ब्रादरी के लोगों ने आज ये निन्ने लिया है और अभी कई ब्रादरी कई समाज इसमें आ गया है तो हमने भी उ संपूर्ण गोसी समाज अजमेर बिरादरी ने ये निर्ने लिया है कि जो मिर्ति भोज प्रता चलती आ रही है उसको बंद करने का हम निर्ने लेते हैं और इसमें सरु सेमती हमारे पूरे गोसी समाज की है बुजर्ग, युवा, सब लोगों का यही निर्ने है कि इस प्रता को बंद किया जाए इस समाज के हर परिवार को फायदा होगा और हम यह अनुरोध भी करते के और समाज भी इस पे विचार करें और इस चीज को लागू करें